नमस्कार साथियों, keyFact में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। सभी राष्ट्रवादी भाई बहनों से अपील रहेगी कि चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। बहुत ही एक्सक्लूसिव है खबर, तो वैसे आ चुकी है, लेकिन एक्सक्लूसिव क्या है इसके बारे में मैं बताऊंगा। यह मसला जुड़ा हुआ है उसी मुहब्बत की दुकान वाले के पार्टी से। उसी के पार्टी का एक सांसद है, चोर है। क्या है दोस्तों? चोर। चोर क्यों कह रहा हूं? क्योंकि उसकी चोरी पकड़ी गई है। और आपको विश्वास नहीं होगा कि जब नोट गिनने के लिए मशीनें आई, चार मशीनें बंद हो गईं धुआं देके। मशीनों का कहना था कि भैया ये मुहब्बत की दुकान हम नहीं गिन पाएंगे इतने नोट। नोट कितने? एक करोड़ नहीं, सौ करोड़ नहीं, दो सौ करोड़ भी नहीं, तीन सौ करोड़ से अधिक तो गिनती हो चुकी है। एक व्यक्ति के पास एक जगह कांग्रेस पार्टी का सांसद 300 करोड़ रुपए से अधिक नोटों की गिनती हो गई है। कल्पना करके सोचिएगा कि इन कांग्रेसियों ने इस देश को कितना सलीके से लूटा है। और अब महाअहंकारी व्यक्ति मुहब्बत की दुकान लेकर के पूरे देश भर में घूम रहा है। तो यही काला चिट्ठा इन सबों का खोलेंगे। और क्यों ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से नफरत करते हैं? क्योंकि नेशनल हेराल्ड केस में इनकी साढ़े सात सौ करोड़ की अवैध संपत्ति जब्त हो गई है। क्यों खोलते हैं? क्योंकि इनके कई सारे मंत्रियों पे केस चल रहे हैं, पूर्व मंत्री जितने हैं। वो तो मेहरबानी है हाई कोर्टों की और सुप्रीम कोर्टों की, ये बाहर घूम रहे हैं। अब जैसे लालू प्रसाद यादव भी सजा याफ्ता कैदी है, वो भी बाहर घूम रहा है। लेकिन ज्ञान बराबर बांटते हैं। देश में लोकतंत्र खत्म हो रहा है, चोर तंत्र खत्म हो रहा है देश में, लोकतंत्र नहीं। क्या दोस्तों, चोर तंत्र जो है वह देश में सिकुड़ता जा रहा है। ये चोर तंत्र जो है इसी को ये सब लोकतंत्र बताते हैं। और ट्विटर पे कुछ पिद्दी, कुछ चाइनीज पत्रकार जो हैं तथाकथित, वो बैठ करके विलाप करते हैं। महुआ मोइत्रा ही नहीं, बहुत सारी कहानियां ऐसे लाइन से हैं। धीरज साहू ही नहीं, और भी कई सारे हैं। लगातार ममता बनर्जी की पार्टी के तो कितने जेल में चले गए, बोरे में, बेड में, अलमारी में, बैग में, कैसी कैश, नोटी नोट, पैसा ही पैसा। इतना पैसा जितना हम लोग कल्पना नहीं कर सकते हैं, उतना पैसा। तो इस बार कोई पांच पच्चीस करोड़ नहीं है, तीन सौ करोड़ से ऊपर जा रहा है मामला। और ये राहुल गांधी, प्रियंका गांधी के बहुत खास हैं, यह भी जान लीजिए। एक बात और जान लीजिए, ये जो सांसद महोदय हैं कांग्रेस पार्टी के, जिनका नाम धीरज साहू है, ये भारत जोड़ो यात्रा की मोहब्बत वाली दुकान को बहुत तगड़ा फाइनेंस भी किए थे और बहुत जबरदस्त जमती है राहुल गांधी से।
और एक चीज और बता दूं, आज तक देश में एक प्लेस पे एक व्यक्ति के फॉर्म से या एक व्यक्ति की कंपनी से या एक व्यक्ति के घर से इतना बड़ा कैश कभी नहीं मिला है। भारत के इतिहास का यह अभूतपूर्व है। इस पे जानते हैं, और रवीश कुमार से लेकर के वो जो हाथ मलने वाला है वो सब सब चुप हैं, बोल ही नहीं रहे, बोली नहीं निकल रही है। महुआ मोइत्रा पे फोकस किए हुए महिला के साथ बड़ा गड़बड़ हो गया। जानते हैं क्यों? मशीन धुआं दे जाए जब नोट गिनने से, तो आप समझ सकते हैं कि रकम कितनी बड़ी होगी। तीन दिन तक, पहले दिन जब आईटी की रेट पड़ी, मीडिया में छपा, सब जगह छपा, सौ करोड़ पकड़ा गया। दूसरे दिन ये आंकड़ा 200 करोड़ से ऊपर पहुंच गया और तीसरे दिन आते आते ये आंकड़ा 300 करोड़ से ऊपर पहुंच गया। ट्रक में भर करके बैंकों तक पैसा जा रहा है। बैग मंगाया था आईटी की टीम ने, वो बैग कम पड़ गए तो बोरों में पैसा भरा जा रहा है। आप सोच सकते हैं, एक सांसद सही अंटे पे सही ठिकाने पे आईटी ने रेड मार दी है, तो ये स्थिति है। बाकी वो भूपेश बघेल जो एटीएम थे कांग्रेस पार्टी के, उनका पता ही है, मामला चल रहा है। वो तो ऐप ही बनवा करके काम कर रहे थे 508 करोड़ का। खैर वो 508 करोड़ में कैश कम ही मिला है, वो तो उतना दिया गया है, खप गया इधर उधर, इनके यहां तो इतना मिला है। और ये सांसद महोदय 2018 में अपनी संपत्ति कितना बताते हैं? मात्र 34 करोड़ रुपया, जिसके यहां से 300 करोड़ से अधिक का कैश बरामद होता है, उस वह व्यक्ति बताता है कि कुल ले दे करके चल अचल संपत्ति मेरी 34 करोड़ है साहब। आप समझ सकते हैं, परिकल्पना कर सकते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहली बार ट्वीट कर दिया इस मसले को लेकर के बड़े चुटीले अंदाज में। लेकिन उससे पहले देखिए, यही जो भाई साहब है ना, हाथ मिला करके भारत जोड़ो यात्रा में चल रहे हैं, है ना, मोहब्बत की मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूं जहां से नोटों का पहाड़ निकल रहा है, ये वही है। इधर हैं अपने वो मोहब्बत की दुकान वाले राहुल गांधी, और इधर हैं वो धीरज साहू। नरेंद्र मोदी ने ट्वीट क्या कर दिया प्रधानमंत्री ने कि देशवासियों, नोटों के ढेर को देखो और फिर इनके नेताओं के ईमानदारी के भाषण को सुनो। जनता से जो लूटा है उसकी पाई पाई लौटानी पड़ेगी, यह ModiKiGuarantee है। डर इसीलिए है, इसीलिए कभी अदालतों में पहुंच जाते हैं कि इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है उसके पावर को कम कर दिया जाए, कभी पहुंच जाते हैं कि देश में तानाशाही हो रही है, कभी कुछ बातें, कभी कुछ बातें, और एक भ्रमजाल, एक मायाजाल जो फैलाने का काम करते हैं इनके चार मिलियन, पांच मिलियन, छह मिलियन वाले यूट्यूबर फेक फर्जी। पता है ना आपको कितने फर्जी हैं? राजस्थान हरा रहे थे, मध्य प्रदेश हरा रहे थे, फिर छत्तीसगढ़ हरा रहे थे, ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रहे थे, बता रहे थे, लोगों को भरमा रहे थे। हारी नहीं, लेकिन भाजपा जीत गई। उसके बाद थथरई क्या बतिया रहे हैं, ईवीएम खराब हो गई। फिर उसके बाद थथरई क्या बतिया रहे हैं कि वोटों की जो टोटल कैलकुलेशन है उसमें राहुल गांधी बहुत अच्छे।
मतलब बेशर्मी बेहयाई की पराकाष्ठा है दोस्तों। इतना बेशर्म मैंने कभी नहीं देखा, बेशर्मी कभी नहीं देखी। और दूसरे क्या बताते हैं, निष्पक्ष पत्रकारिता करते हैं हम लोग। निष्पक्ष पत्रकारिता नहीं, कांग्रेस के चरणों में बैठ करके जीवन भर पत्रकारिता किए, अब पोल खुल रही है। पहले क्या होता था, मीडिया के पीछे क्या होता था इसके बारे में किसी को जानकारी नहीं रहती थी। अखबार आता था, छप जाता था, लोग पढ़ लेते थे, टीवी पे समाचार एक दो चैनल थे, हो जाता था। लेकिन जब से सोशल मीडिया आया है ना, आदत तो जाएगी नहीं, तो अभी भी नहीं जा रही है। फोकस करते हैं इन भाई साहब पे। 200 करोड़ कैश मिले, गिनती जारी है। अब आप परिकल्पना करिएगा, कल्पना करिएगा इन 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 बेशरम लोगों की, ये लोग कहां तक पहुंच गए हैं इस पूरे मामले में, कहां तक पहुंच गए हैं। मामला कोई नहीं बता रहा है इसको, गिनती जारी है जब छपा तो। अब देखिए, अब देखिए, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, नोट गिनते गिनते थक कर बंद हो गई मशीन। यह मोदी की गारंटी है। कांग्रेस सांसद के घर मिला 150 करोड़ रुपए। कांग्रेस सांसद धीरज साहू के ठिकाने पर छापा, नोटों की गड्डियों से भरी अलमारी, नौ अलमारी मिली भाई साहब, कितनी? नौ अलमारी। और जैसे कपड़ा ठूस ठूस के रखा जाता है ना अलमारियों में, वैसे नोटें रखी हुई थी। सांस नहीं आ रही थी उनको नोटों को। नोटें कह रही थी निकालो जल्दी, निकालो जल्दी। ईडी ने कान लगाया, कहां से आवाज आ रही है? पता चला कि धीरज साहू के घर से आवाज आ रही है, उसके ठिकानों से आवाज आ रही है। तुरंत दबोच लिया, दबोच लिया। फिर नोटों को छुड़ाया गया वहां से। नोटों को भर के ले जाने के लिए बैग नहीं तो फिर उसके बाद बोरे मंगवाए गए कि बोरे में ही भर के ले चलो। परिकल्पना करिएगा, इस देश में चोर बेईमान जो हैं वो क्यों कहते हैं मोदी ठीक नहीं, इसीलिए कहते हैं ठीक नहीं। अच्छा, कंपनी कौन कौन सी है? एक कोई बौद्ध डिस्टिलरी है, फिर एक है Baldev Sahu and group company है। ये सब सारी जगह पे छापेमारी हुई है। शराब का इनका कारोबार है उड़ीसा से लेकर के Jharkhand तक। उड़ीसा में बड़ी बड़ी फैक्ट्री है, बड़े मैन्युफैक्चरर हैं। भाई साहब, आप शराब का कारोबार करो चाहे किसी चीज का कारोबार करो, किसी भी तरीके से 300 करोड़ रुपया घर में मिलना अलमारियों में, तो मामले में तो बहुत कुछ काला है। ये पैसा कहां जाने वाला था? ये पैसा 2024 के मुहब्बत की दुकान के चुनाव में खर्च होने वाला। इस बात की भी जानकारी मिली है, है ना? अडानी से क्यों प्रॉब्लम है इन लोगों को? अडानी से इसीलिए प्रॉब्लम है इन लोगों को कि फंसा के उधर रखो और इधर लूटो, बराबर एकदम लूट करके सब एकदम फिट की कर दो और फिर कह दो मोदी तुम क्या कर रहे हो। चलिए कोई बात नहीं। अब देखिए, टाइम्स नाउ ने तो छाप भी दिया कि कांग्रेस सांसद धीरज साहू के ठिकाने से मिला कुबेर का खजाना, छापेमारी में 300 करोड़ रुपए कैश बरामद। और मजे की बात बताते हैं जो और मजेदार है, इसको सुनेंगे तो और माथा पीट लेंगे।
ये जो 300 करोड़ रुपया मिला है ना दोस्तों, अभी गिनती जारी है, इसमें 2000 का एक भी नोट नहीं है। 500 के, 200 के, 100 के, 50 के भी नोट हैं। अब चोर यहां पर उतर आए हैं कि हम तो 10 का भी रख लेंगे, 20 का भी रख लेंगे, 50 का भी रख लेंगे, बहुत जगह अलमारी बनवा दो बढ़िया बढ़िया। अब पता नहीं अलमारी कहां से बनवाए थे, गोदरेज की तो नहीं थी, है ना? गोदरेज तो खैर ऐसी अलमारी बनाती नहीं, बनाती है पता नहीं। खैर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। आयकर सूत्रों का कहना है कि धीरज साहू और उनके परिजनों की शराब कंपनी है और ये लोग 40 साल से शराब बनाते हैं। और धीरज साहू जो हैं 2018 में अपने हलफनामे में अपनी संपत्ति 34 करोड़ रुपया बताते हैं। 34 करोड़ रुपए वाले के पास इतना पैसा कहां से आया भाई? देखिए ये सब चैनल वाले भी लिख रहे हैं 250 करोड़ कैश, 200 करोड़ कैश। जैसे वो नहीं, जैसे चुनाव जब जब वोटों की गिनती होती है दोस्तों, जब वोट गिने जाते हैं तो होता नहीं है 3 सीट पे आगे, 4 सीट पे आगे, 5 सीट पे आगे, 100 करोड़ मिले, 150 करोड़ मिले, 200, 250, 300 मिल ही रहे, रुक ही नहीं रहे। मोहब्बत ऐसी ही पड़ती है ना। ममता बनर्जी भी मोहब्बत बांटती है बंगाल के अंदर। शिक्षा मंत्री धर लिया गया, 25 करोड़ कैश बरामद। ये तो केजरीवाल की तरह कभी नहीं सकते साहब, कैश तो मिला नहीं, जबरदस्ती हमको रख रखे हैं जेल में। गलत बात, इनके यहां तो मिल रहा है, भर भर के मिल रहा है। और इस पे कांग्रेसी ट्वीट कर रहे हैं ना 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 ना, इस पे चाइनीज मीडिया वाले कुछ कह रहे हैं ना, भक्ति भाव एकदम बराबर चल रहा है। और उधर प्रधानमंत्री ट्वीट करके कह रहे हैं कि छोड़ूंगा नहीं। किसको नहीं छोड़ूंगा? चोरों को, बेईमानों को नहीं छोड़ूंगा। मतलब मैं तो इस खबर को पढ़ने के बाद मैं सोचा भाई 300 करोड़ रुपया होते कितने हैं। मतलब सुगंध लेता होगा व्यक्ति, ऐसे बैठता होगा, अलमारी खोलो, इसमें 80 करोड़, इसका सुगंध लो, 3 अलमारी खोल दो, अच्छा आज 9 अलमारी खोलो, 9 अलमारी खोलो, उसकी नोटों की सुगंध लेते हैं, है ना। अब पता नहीं, लोग तो कहते हैं पैसे से गर्मी आती है, तो वहां गर्मी थी कि नहीं थी, एसी रूम था विदाउट एसी था कि कूलर चलाया जा रहा था, जो भी हो, लेकिन एक बात तय है, भ्रष्टाचारी बचने नहीं चाहिए मोदी जी। एक एक रिक्वेस्ट है, बाकी तो सब सारी चीजें जो हो रहा है, विकास डेवलपमेंट तो होता रहता है, ये तो सतत प्रक्रिया है, लेकिन चोरों को जिस तरीके से दबोच रहे हैं ना, बहुत जरूरी है। और कोई हल्के फुल्के नहीं चोर दबोचे जा रहे हैं, बड़े बड़े करोड़ से नीचे का तो काम ही नहीं है, सब ऊपर चल रहा है मामला। अभी उत्तर प्रदेश में भी मयूर ग्रुप मिला था, चाहे सोना चांदी गैस पता नहीं क्या क्या मिला था, है ना।
समझ लीजिए। तो दोस्तों, होप विश्लेषण आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो चैनल को Like करिएगा, वीडियो को Like करिएगा, शेयर करिएगा, Subscribe करिएगा। ज्यादा पसंद आया होगा तो कंट्रीब्यूट करिएगा। PhonePe Paytm का नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है, शेयर भी करिएगा वीडियो को। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।